प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? स्वस्थ ही होंगे। हमने पहली वीडियो में कविता का पिछला भाग पढ़ा था, अब हम उसके आगे का भाग पढ़ेंगे। चलो शुरू करते हैं। दो बात कही, दो बात सुनी, कुछ हंसे और फिर कुछ रोए। छक कर सुख दुख के घूंटों को हम एक भाव से पे चले। हम भिखमंगों की दुनिया में स्वच्छंद लुटा कर प्यार चले। हम एक निशानी सी उर पर ले असफलता का भार चले। अब अपना और पराया क्या आबाद रहे रुकने वाले। हम स्वयं बंधे थे और स्वयं हम अपने बंधन तोड़ चले। इसमें इन पंक्तियों में कवि ने, जो भगवती चरण वर्मा जी इसके कवि हैं, उन्होंने अपने कविता के माध्यम से संसार को एक संदेश देने का प्रयास किया है। दो बात कही, दो बात सुनी। जब हम संसार में या समाज में हम अपनी बातों को रखते हैं तो समाज में जब हम बैठते हैं तो कुछ समाज को अपनी बातें उनके सामने रखते हैं और कुछ बातें समाज से ग्रहण करते हैं। इस प्रकार से कुछ हंसे और फिर कुछ रोए। कुछ लोग उन बातों से हंसते हैं और कुछ लोगों को उन बातों पर गर्व न होते हुए रोना आता है। इस प्रकार से छक कर सुख दुख के घूंटों को हम एक भाव से पिए चले। मतलब हमने छक कर का मतलब है कि हमने अपने जैसे पेट भरने को कहते हैं, पेट भरने के लिए सुख दुख के घूंटों को, यानी सुख दुख चाहे वो सुख है जीवन में चाहे दुख है, उनको एक समान समझकर एक भाव से पिए चले, एक भाव में उनको लेकर चलते हैं। हम भिखमंगों की दुनिया में कभी कह रहे हैं, कभी इसमें कह रहे हैं कि हम भिखमंगों की दुनिया में, ये संसार क्या है, भिखारी स्वरूप है। इस संसार में जितने भी आ, लोग अपना कर्म करते हैं और कर्म करके चले जाते हैं, तो कुछ उन्हें ऐसा प्रयास लगता है कि स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले। स्वच्छंद मतलब खुले रूप से, आज़ाद मन से अपने मन के अंदर जो भी भाव है उसको उजागर करके इस संसार को देकर जाते हैं। हम एक निशानी सी उर पर, हम एक निशानी मतलब अपने हृदय पर एक निशानी इस प्रकार से उसको अंकित करते हैं कि ले असफलता का भार चले। कुछ सफल होते हैं, कुछ असफल होते हैं और फिर भी उस कार्य को करने का प्रयास करते हैं। एक बार नहीं, दो बार नहीं, कई बार प्रयास करते हैं। तो इस प्रकार से आपने देखा होगा कि जैसे एक चींटी है, चींटी क्या करती है? दाना लेती है, दाना लेते हुए ऊपर चढ़ती है, फिर वो नीचे गिरती है, फिर उसको दाना उठाती है, फिर ऊपर चढ़ती है। तो कई बार ऐसे प्रयास करने पर एक दिन वो फिर ऊपर चढ़ जाती है। उसी प्रकार से कवि ने इस कविता के माध्यम से संदेश देने का प्रयास किया है। अगली पंक्तियों में है, अब अपना और पराया क्या, इस संसार में अपना और पराया कुछ भी नहीं है। यहाँ ये सब बातें रहकर ही यहीं रह जाती हैं कि ये हमारा है, ये हमारा नहीं था, ये उसका था, ये उसका हो गया, हमारा है। ये सारी बातें हम लेकर चलते हैं। आबाद रहे रुकने वाले, जो जीवन में रुक गए वो भी आबाद रहें और जो चलते चले जा रहे हैं वो भी चलते चले जाएं। हम स्वयं बंधे थे और स्वयं हम अपने बंधन तोड़ चले। कवि कह रहे हैं कि हम स्वयं बंधे, संसार रूपी जो इस आ, समाज में कार्य करते हैं वो स्वयं क्या है, बंधनों में बनते हैं और स्वयं ही कार्य करते करते चले जाते हैं। इसी प्रकार से वो सारे बंधन को एक दिन जब इंसान संसार से जाता है तो ऐसा लगता है कि सारे बंधनों को तोड़कर चला गया है। तो ऐसा इस पं, इन पंक्तियों में भगवती चरण वर्मा जी जो हैं उन्होंने इन पंक्तियों में अपना भाव स्पष्ट किया है।
कविता के शब्दार्थ इस प्रकार से हैं। हस्ती यानी सामर्थ्य, हैसियत, मस्ती खुशियाँ, आलम संसार यानी दुनिया, उल्लास यानी प्रसन्नता, जग यानी संसार, संसार छक कर जी भरकर यानी मन भर के, स्वच्छंद यानी मुक्त रूप से, आज़ाद होकर, निशानी पहचान चिन्ह, जैसे तुम्हारी पहचान चिन्ह क्या है, निशानी, जो अपने पास निशानी है ये पहचान चिन्ह, उर यानी हृदय, हृदय में होने वाले, पराया यानी दूसरों का, आबाद रहना यानी हंसी खुशी जीवन बिताना, किसी प्रकार के किसी का दबाव न रहना, हंसी खुशी से अपना जीवन को व्यतीत करना। कविता के प्रश्न नंबर एक और दो और तीन आप करेंगे और इन शब्दों शब्दार्थों को भी अपनी फेयर कॉपी में करेंगे।